हेलो दोस्तों, आज हम golgappe ka चटपटा खट्टा मीठा पानी बनाएंगे। तो ये पानी बहुत ही टेस्टी होता है, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे मसाला। तो ये एक चम्मच लिया है जीरा, दो बड़े चम्मच हम लेंगे धनिया। अब धनिया के बाद हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च। तो आप चाहो तो कश्मीरी लाल मिर्च भी ले सकते हैं। तो इसको थोड़ा सा हमें भूनना है जब तक इसमें खुशबू आ जाए। तो ये देखिए इसमें अच्छे से खुशबू आ गई है। अब इसको ठंडा होने के लिए हम रख देते हैं। तो चलिए हम इमली का पानी रेडी कर लेते हैं। तो दो कप लेंगे हम इसमें पानी। अब ऐड करेंगे हम वन फोर्थ कप इमली। इमली डालने के बाद इसमें मिठास के लिए हम डालेंगे वन फोर्थ कप गुड़। आप चाहो तो चीनी भी ऐड कर सकते हो। तो ये देखिए पानी में बहुत अच्छा सा उबाल आ गया है। उबाल आने के बाद जो इमली और गुड़ था ना अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो देखिए अच्छे से ये सॉफ्ट हो गया। चलिए इसको अब हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। तो जब तक ये ठंडा हो रहा है चलिए हम हरी चटनी बना लेते हैं। तो एक कप लेंगे हम धनिया पत्ता, फिर इसमें डालेंगे हम वन फोर्थ कप पुदीना पत्ता, फिर ऐड करेंगे हम दो हरी मिर्च और एक अदरक का टुकड़ा और वन फोर्थ टीएसपी नमक। और इसमें दो बड़े चम्मच डालेंगे हम पानी और थोड़ा सा खटास के लिए हम डालेंगे आधा कटा हुआ नींबू का रस। अब चलिए इसका हम पेस्ट बना लेंगे। तो इसका हमें थोड़ा दरदरा सा पेस्ट बनाना है, बहुत ज़्यादा महीन नहीं करना है। तो ये देखिए, चलिए इसको भी हम साइड में रख देते हैं। तो ये देखिए हमारे जो खड़े मसाले थे ना ये ठंडे हो गए हैं। तो इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। तो ठंडा होने के बाद ही पीसना है और इसको भी हमें बहुत महीन नहीं पीसना है, थोड़ा सा दरदरा रखना है। देखिए इस तरीके से आप देख सकते हैं, थोड़ा दरदरा होना चाहिए। ठीक है, चलिए इसको भी रख देते हैं साइड में। अब चलिए पानी रेडी करते हैं हम। कोई भी आप बाउल ले लो। और जो ये इमली का पानी था ना, देखिए अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसको हम छान लेंगे छन्नी में। ठीक है, अच्छे से हमें इसे छान लेना है। तो ये देखिए, चलिए पानी इसका निकल चुका है। अब इसमें हम डालेंगे दो कप पानी। तो आप चाहो तो ठंडे के लिए इसमें थोड़े आइस क्यूब भी ऐड कर सकते हो। अब डालेंगे चाट मसाला, फिर डालेंगे अमचूर, फिर डालेंगे काला नमक और इसमें जो हरी चटनी हमने बनाई थी ना उसको दो छोटी चम्मच डाल देंगे। और जो ये हमने मसाले दरदरा थोड़ा पीसा था उसको हम ऐड कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे नमक, सफ़ेद वाला नमक, और थोड़ा सा चटपटा खट्टे के लिए हम डालेंगे नींबू का रस। तो चलिए इसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच कटे हुए प्याज। तो आप प्याज डालना, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और डालेंगे दो बड़े चम्मच बूंदी, जो हम रायते के लिए यूज़ करते हैं ना, वही वाली बूंदी यूज़ करनी है। अब इसको भी हम अच्छे से कर लेंगे मिक्स।
तो चलिए अब हम आलू बना लेते हैं। तो तीन आलू को मैंने अच्छे से उबाल लिया है और छोटे छोटे टुकड़ों में इसको काट लिया है। तो चलिए इसे भी हम बहुत मसालेदार चटपटा बनाते हैं। तो धनिया पत्ता डाल देंगे कटे हुए और ये छोले को मैंने उबाल लिए थे उसको डाल देंगे। फिर कटी हुई इसमें प्याज डालेंगे और फिर इसमें डालेंगे काला नमक, फिर डालेंगे सफ़ेद वाला नमक, फिर इसमें ऐड करेंगे अमचूर थोड़ा सा खटास के लिए और फिर जो हमने जो मसाले पीसे थे ना उसको हम इसे डाल देंगे। दो चम्मच डालना है छोटे वाले। सारे मसाले डालने के बाद अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा चटपटा आलू का मसाला रेडी हो गया है। तो चलिए गोलगप्पे में हम फिल कर लेते हैं। आलू को पहले इसमें फिल करेंगे और उसके बाद पानी में मिक्स करके जब आप इसको खाओगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करना, बहुत टेस्टी पानी बनता है। आपको दो दो पानी बनाने की ज़रूरत नहीं है, एक ही पानी में दोनों का फ्लेवर आता है। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना।